भूमिरापो अनलो वायुः खं मनो बुद्धिरेव च अहङ्कार इतीयं मे भिन्ना प्रकृतिरष्टधा। Hare Krishna. आज हम Bhagavad Gita के सातवें अध्याय के चौथे श्लोक पर चर्चा करेंगे। पिछले श्लोकों में जो श्लोक था ज्ञानम तेहम सविज्ञानम, कि मैं अब मैं तुम्हें ज्ञान तो मैंने बता दिया, सांख्य ज्ञान, अब मैं तुम्हें विज्ञान बताऊंगा। अल्टीमेटली अब तक जो ज्ञान बताया था वो ज्ञान भगवान से कैसे संबंधित है, अब भगवान यहाँ से उसकी चर्चा करेंगे। तो भगवान कह रहे हैं कि भूमिरापो नलो वायु खम मन बुद्धिरेव च। तो भगवान यहाँ पर अपनी आठ प्रकार की भिन्ना अपरा प्रकृतियाँ बता रहे हैं। मतलब ये भगवान अपनी बहिरंगा शक्तियाँ बता रहे हैं। एक होती है अंतरंगा शक्ति, एक होती है बहिरंगा शक्ति, और हम तटस्थ शक्ति हैं। तो बहिरंगा शक्ति के अंतर्गत ये जो मन, बुद्धि, अहंकार और ये तीन सूक्ष्म चीज़ें हो गई, और फिर स्थूल चीज़ें क्या हो गई, भूमि रापो नलो वायु। भूमि कहते हैं पृथ्वी को, आपो कहते हैं आप कहते हैं आपह जल को, फिर अनलो अर्थात अग्नि, फिर वायु, वायु को, और खम, खम मतलब आकाश। तो पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु, आकाश, ये पांच जो ग्रॉस जो स्थूल तत्व हैं, और प्लस मनोबुद्धिरेव च, और तीन हो गए सूक्ष्म तत्व, मनोबुद्धिरेव च अहंकारम और अहंकार। तो ये सब मिला के क्या हो गए, ये भगवान की आठ प्रकार की प्रकृतियां हैं, आठ प्रकार की शक्तियां हैं जिससे भगवान इस संसार को ऑपरेट करते हैं। वैसे समझेंगे तो अहंकार से आती है बुद्धि, बुद्धि से आता है मन, मन से आता है आकाश, आकाश से आती है वायु, वायु से आती है अग्नि, अग्नि से आती है जल, और जल से आती है पृथ्वी। इस तरह से हम इसको समझेंगे। सूक्ष्म से करते करते पूरा स्थूल वस्तुएं संसार की प्रकट होती हैं धीरे धीरे। तो पहले तन्मात्राएं आती हैं और फिर ऑब्जेक्ट्स आते हैं। अर्थात कहने का अर्थ ये है कि पहले आ, मन, बुद्धि, अहंकार तो है ही, ये तीन सूक्ष्म तत्व और तन्मात्राएं। तन्मात्राएं अर्थात पहले आएगा साउंड, फिर टच, फिर फॉर्म, फिर टेस्ट और फिर फ्रेगरेंस, या हिंदी में जिसको कहते हैं कि गंध, रस, रूप, स्पर्श और शब्द। पहले ये आते हैं, तन्मात्राएं आती हैं। पहले भगवान ये बनाते हैं और फिर इसके ऑब्जेक्ट्स बनाते हैं। ऑब्जेक्ट्स क्या हैं? ऑब्जेक्ट्स हैं पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु, आकाश। तभी आकाश को अनुभव करने के लिए साउंड चाहिए या शब्द चाहिए, वायु को अनुभव करने के लिए स्पर्श चाहिए, अग्नि को अनुभव करने के लिए रूप चाहिए, और जल को अनुभव करने के लिए रस चाहिए या टेस्ट चाहिए, और पृथ्वी को अनुभव करने के लिए गंध चाहिए या फ्रेगरेंस जिसको कहते हैं वो चाहिए। तो ये सब प्रकार से भगवान की भिन्न अपरा प्रकृति। एक होती है परा प्रकृति, परा प्रकृति अर्थात जो इस संसार के परे है, भगवान की अंतरंगा शक्ति, जो जो स्पिरिचुअल वर्ल्ड में परा प्रकृति होती है या अंतरंगा शक्ति कहते हैं जिसको। और मटेरियल वर्ल्ड में, इस भौतिक जगत में अपरा प्रकृति होती है, मटेरियल नेचर, जो बहिरंगा शक्ति जिसको कहते हैं। और फिर आगे भगवान कह रहे हैं कि अहंकारम इत्यम में भिन्ना प्रकृतिर अष्टधा, कि ये आठ प्रकार से मेरी भिन्न प्रकृति है, भिन्न शक्तियाँ हैं। तो भिन्न का अर्थ क्या है? भिन्न मतलब कि ये मेरे से भिन्न है। अंतरंगा शक्ति तो भगवान से, भगवान की अपनी अंतरंगा है, लेकिन ये भगवान की एक भिन्न शक्ति है। लेकिन अब यहाँ पे क्वेश्चन ये आता है कि भगवान से तो जो कुछ भी आता है वो चेतन होना चाहिए, तो ये भिन्न शक्ति जड़ क्यों है, ये डेड क्यों है, इसमें जान क्यों नहीं है, इसमें कॉन्शियसनेस क्यों नहीं है, और अंतरंगा शक्ति में कॉन्शियसनेस ऐसा क्यों है? क्योंकि भगवान से तो जो कुछ भी आता है वो पूर्ण होना चाहिए। जो कॉज है वो अफेक्ट में होना चाहिए, सिद्धांत ये कहता है कारण कार्य में सम्मिलित होना चाहिए। तो फिर भगवान जो इस संसार का कॉज है वो इसमें सम्मिलित क्यों नहीं है, अर्थात हर वस्तु चेतन क्यों नहीं है? ठीक है भगवान है, कॉज है, लेकिन फिर चेतन क्यों नहीं है, हर वस्तु जड़ क्यों है, डेड क्यों है? क्योंकि चैतन्य महाप्रभु कहते हैं अचिंत्य भेदाभेद तत्व, ये किस तरह से है ये हम समझ नहीं सकते। ये संसार भगवान से ही आया है, लेकिन तब भी ये डेड है। अब ये डेड क्यों है? ये भी तो चेतन होना चाहिए। जिस तरह से आध्यात्मिक जगत में प्रत्येक वस्तु चेतन है, क्योंकि भगवान जो परम चेतन है उनसे प्रकट हुई है, नित्यो नित्यनाम चेतनश्च चेतना नाम, तो फिर ये संसार जड़ क्यों है, इसमें चेतना क्यों नहीं है, इसमें कॉन्शियसनेस क्यों नहीं है? तो चैतन्य महाप्रभु इसलिए सिद्धांत लाए अचिंत्य भेदाभेद तत्व, ये हमारी बुद्धि के परे है। ये संसार और भगवान एक भी है और अलग भी है। सर्वम खलौ इदम ब्रह्म, कि सब कुछ भगवान ही है, लेकिन ये जो वस्तुएं हैं ये भगवान की शक्तियां हैं, इसलिए कहा जाता है शक्ति शक्तिमती और अभेद, इसलिए कहा जाता है कि संसार भी भगवान ही है। लेकिन क्वेश्चन यहाँ पे उठता है कि अगर ये भगवान की शक्तियों से बना है तो ये जड़ क्यों है? तो मध्वाचार्य कहते हैं कि एवरीथिंग डिपेंड्स अपॉन गॉड, द्रव्यम कर्म च कालश्च स्वभाव जीव एव च, भागवतम का श्लोक कोट करते हुए, यद अनुग्रह संति न संति यद उपेक्षा, कि सब कुछ भगवान के ऊपर आश्रित है। अगर भगवान का अनुग्रह हटा नहीं, यद अनुग्रह संति न संति यद उपेक्षा, भगवान ने अपनी कृपा हटाई नहीं कि सब कुछ विनष्ट हो जाएगा। सब कुछ भगवान पर डिपेंडेंट है, लेकिन भगवान इस संसार के कॉज नहीं है। जब से भगवान है तब से जीवात्माएं हैं, हम सब तटस्थ शक्ति तब से है जब से भगवान है। नित्यो नित्यानाम चेतनश्च चेतना नाम, जब से सूर्य है तब से सूर्य की किरणें हैं, जब से समुद्र है तब से समुद्र की लहरें हैं, उसी तरह से जब से भगवान है तब से हम हैं, जब से भगवान है तब से ये संसार भी है। ईश्वर जीव प्रकृति काल कर्म ये सब कुछ नित्य हैं। कर्म फिर भी अनित्य कहा जाता है क्योंकि हम भक्ति करके कर्मों को ख़त्म कर सकते हैं। लेकिन महाप्रभु ने कहा कि नहीं, अचिंत्य भेदाभेद तत्व, अचिंत्य है सब कुछ, ये हमारी बुद्धि के परे है। मध्वाचार्य नहीं लाए अचिंत्य जो टॉपिक था, क्यों? क्योंकि वो अनिर्वचनीय शब्द से पहले से पागल थे, जो मायावाद वाले, जो मायावादी जो यूज़ करते थे। तो इसलिए उन्होंने आ, सीधा कहा कि नहीं, कि सब कुछ भगवान पर डिपेंडेंट है, लेकिन भगवान इस संसार के कारण नहीं है। लेकिन फिर चैतन्य महाप्रभु ने कहा कि नहीं, ये संसार नित्य भी है और इसका कारण भी है, और कारण है भगवान, निमित्त कारण भी भगवान है, उपादान कारण भी भगवान है। तो इस तरह से चैतन्य महाप्रभु ने हमें अचिंत्य भेदाभेद तत्व दिया। तो इन्हीं आठों से, ये जो आठ जो भगवान की जो शक्तियां हैं, इन्हीं से फिर पूरा संसार बनता है।
महत्तत्व भी इसी से प्रकट होता है। ये जो पांच जो हैं, पृथ्वी, जल, अग्नि, वायु, आकाश, चौबीस जो तत्व हैं जिसको महत्तत्व कहते हैं, इसी से फिर ये संसार की संरचना होती है। तो ये इस श्लोक का अर्थ है। बाकी अब इसका तात्पर्य पढ़ेंगे तो आपको चीज़ें क्लियर होंगी, क्योंकि इतनी छोटी क्लास में सब कुछ बताना मुश्किल है। Hare Krishna. Srila Prabhupada की जय।